नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं आपका Acharya Dev. आज हम बात कर रहे हैं रहस्यमयी लगन, रहस्यमयी राशि, जिनके अंदर अमृत तत्व विद्यमान होता है। आप अमृत प्राप्त करते हैं, अमृत को उत्पन्न कर देने की क्षमता आपके अंदर होती है। ऐसे कुंभ लगन, कुंभ राशि के जातकों के लिए 4 नवंबर को शनि महाराज मार्गी हो रहे हैं, तो अब रास्ते आपके लिए खुल जाएंगे। मार्गी लग्नेश मार्गी, राशि मार्गी, आपके इस शरीर का जो आत्मा है वो मार्ग पे आ रहा है, तो शरीर को मार्ग पे ला ही देगा। एक लाइन में बोले तो श्रेष्ठ फल देने वाला है। देखें आपके लिए जो 2023 से भविष्यवाणी की जा रही है कि शश योग क्रिएट हो रहा है, दरअसल वह शश योग अभी क्रिएट ही होने की कंडीशन में ही नहीं आया। वो क्रिएट होने की कंडीशन में तब आएगा जब आपको राहु सपोर्ट करेंगे, आपके केतु सपोर्ट करेंगे, आपके गुरु सपोर्ट करेंगे। चार ग्रह योग, भाई सिंहासन के चार पद होते हैं ना, तो चारों जो है सिंहासन के पद जब ठीक होंगे तब आपको शश योग क्रिएट होगा। तो शश योग क्रिएट होने की ओर बढ़ रहे हैं, इसलिए मुस्कुराइए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिएगा। ठीक है, खुश रहोगे तो खुशी उत्पन्न होगी, दुखी रहोगे तो दुखी उत्पन्न होगा मित्र, ठीक है ना। तो हमारा उद्देश्य ये, परमात्मा ने हमें इतना सब कुछ दिया, खुश रहिए। क्या या परिवर्तन आपके जीवन में कैसे लाएगा परिवर्तन, इसी की चर्चा इस वीडियो पे। तो चर्चा आरंभ करें तो उसके पहले छोटा सा अनुरोध है आपसे, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें, यह भी आपका एक सहयोग है भाई, और कुछ नहीं है। कुंभ लगन, कुंभ लगन क्या है ना, यहाँ पे गुरु शनि का प्रभाव लेकर चलता है। गुरु का प्रभाव, राहु का प्रभाव, मंगल का प्रभाव। मंगल का धनिष्ठा नक्षत्र, राहु का शतभिषा नक्षत्र और गुरु का पूर्व भाद्रपद नक्षत्र। पैकिंग का नक्षत्र है। अब यहाँ से महत्वपूर्ण चीज़ों बनाने के लिए शनि महाराज यहीं पे मार्गी हो रहे हैं। शनि महाराज 15 अक्टूबर को ही मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर चुके थे। 4 नवंबर को धनिष्ठा में ही मार्गी हो रहे हैं और 24 नवंबर को शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे शनिदेव। मंगल के नक्षत्र में शनि की स्थिति। एक बार शनि का आपको विजिटिंग कार्ड दे देता हूँ, फिर हम बात आगे करते हैं शनि क्या कर रहे हैं एक साल। तो शनि महाराज के विजिटिंग कार्ड में यह है कि 4 नवंबर को ये वक्री मार्गी हो रहे हैं, अभी तक वक्री थे। 16 और 24 नवंबर को राहु के शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। 16 फरवरी को अस्त हो जाएंगे, लेकिन अस्त जैसा दिखाई देगा, अस्त नहीं होगा। दिखना होना दोनों में फर्क है।
सूर्य नारायण आपके कुंडली में सप्तम भाव के कारकत्व को लेकर चल रहे हैं और वो लगन में आ रहे हैं। आप लगन में स्वतः बैठे हुए हैं, आपसे कोई मिलने आ रहा है, आपका मित्र, आपका रिश्तेदार या कोई बड़ा आदमी, आप अपने घर में बैठे हैं, भाई अस्त कैसे होंगे? हाँ, कोई बड़ा आदमी आ रहा है, उसके रिस्पेक्ट में आप अपने कामों को थोड़ा सा इग्नोर कर देंगे, भाई चलो बाद में कर लेंगे, हमारे विधायक जी आए हैं, मंत्री जी आए हैं, लेकिन आपको अस्त नहीं कर सकते। उनके सेवा के लिए, उनकी सहायता के लिए आप घर में मूव कर सकते हो, भैया ले आओ, चाय पिलाओ, पानी पिलाओ। ज्योतिष इतना ही सिंपल है, इतना ही सरल है। जो ये हमने नेचर अडॉप्ट किया है ना, ये ग्रहों से लिया है। किसी बच्चों को परेशान करो आप, छोटा सा बच्चा को, दो मिनट के बाद वो गाली देना सीख जाएगा। गाली कहाँ से? गाली कभी नहीं सुना उसने, लेकिन गाली कहाँ से मिलेगी? <laughs> वो ग्रहों से ले लेगा, बोलेगा ठीक है परेशान कर रहे हो, ले लेगा। तो इसलिए जो नेचर है ना हमारा आपका, ये ग्रहों से हमने आपने लिया हुआ है। तो इस तरह की चीज़ें होना शुरू हो जाएंगी। तो देखने के लिए थर्टी एट दिन के लिए, अड़तीस दिन के लिए अस्त हो रहे हैं शनिदेव, लेकिन शनिदेव अस्त नहीं होंगे, इसलिए परेशान मत होइएगा। छः अप्रैल को पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में गोचर करेंगे, फिर ये तीस जून को वक्री हो जाएंगे वन थर्टी नाइन डेज के लिए। शनि महाराज, गुरु महाराज हर साल वक्री होते हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। और यहाँ पे फिर ये तीन अक्टूबर को शतभिषा नक्षत्र में जाएंगे, ट्वेंटी सेवन दिसंबर को गुरु के पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में जाएंगे। ये शनि महाराज की गोचरीय स्थिति है। बकाया चरणों में शनि का फल अलग-अलग हो जाएगा। मोटा-मोटा फल देखें तो जो चीज़ें दो हज़ार तेईस में नहीं संवर रही थी वो संवरना शुरू हो जाएंगे। क्या हो जाएगी? संवरना शुरू हो जाएगी। शनि के साढ़े साती में आप चल रहे हैं, शनि के साढ़े साती में चल रहे हैं, शनि आपको संवार रहे हैं। मिडिल में आपकी साढ़े साती आ गई है, ठीक है ना, मिडिल में आए आप। एक निकल गई है, एक निकलेगी और एक निकल रही है, तो मध्य में है, मध्य भाव में आप पहुंचे हुए हैं। तो थोड़ी सी नैया कभी ऐसे ऐसे डगमग डगमग करेगी। लेकिन मज़ेदार बात क्या है कि देखिए, शनि आपके कुंडली में आपके राशि के स्वामी हैं और आप जब राशि के स्वामी के घर में ही रह रहे हैं तो बहुत तकलीफ नहीं देता, अंत में भला करता ही करता है। आप देखें, किसी के यहाँ आप नौकरी करते हैं, वो आदमी बड़ा आदमी है, उसका नेचर आपको थोड़ा सा ख़राब लगता है, खड़ूस है, लेकिन क्या होता है लास्ट में वो एक दिन पूछता है, अरे भाई इतने दिन से सेवा कर रहे हो, बताओ क्या चाहिए, हुँ? बहुत तंग तो नहीं हो रहे हो। तो शनि आपकी चूंकि राशि से हैं, आपके लग्नेश हैं, और ये तीस साल बाद शनि शश योग क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए ये अपनी और चीज़ों को भूल के शश योग क्रिएट करने की ओर बढ़ेंगे। ढैया का फल बोलेंगे फिर दे लेंगे, साढ़े सात ही तो अभी ढाई साल बाद भी दे लेंगे, दो हज़ार पच्चीस के बाद भी दे लेंगे, अभी थोड़ा संवार देते हैं। तो यहाँ से शनि संवारने की ओर बढ़ेंगे। कैसे संवारेंगे? तो शनि महाराज जब मजबूत होंगे तो शनि क्या करेंगे, धन के स्वामी में इनका नक्षत्र चलता है उत्तर भाद्रपद नक्षत्र, बैंक बैलेंस बढ़ाएंगे।
ऋण रोग मुक्ति, ऋण रोग परेशानी से मुक्ति, शत्रुओं पे आपको बनाएँगे प्रभावी, शत्रुहंता योग टाइप बनाएँगे, ठीक है ना, क्योंकि पुष्य नक्षत्र मजबूत हो जाएगा, शत्रुओं से लाभ उठा लोगे भाई, शत्रुओं से लाभ उठा लोगे। और आपके कर्म भाव में अनुराधा नक्षत्र चल रहा है तो कर्म भाव का विकास होगा, बड़े लोगों से संबंध अच्छे होंगे, सरकार आपको सपोर्ट करेगी, सेवा मिलेगी, सहायता मिलेगी, बड़े भाई, पिता, इन सारे लोगों से सहयोग मिलेगा। कैसे? इस तरह से। शनि चाहते क्या हैं? शनि सिर्फ इतना चाहते हैं कि आप सिस्टमेटिक ढंग से काम करें। शनिदेव चाहते हैं कि नियमावली को आप मानें, ठीक। और आपके सहायता के लिए राहु महाराज 30 अक्टूबर से आ रहे हैं पराक्रम के घर में, ये भी बेहतर परिणाम देंगे। गुरु महाराज 1 मई 2024 को सुख के घर में गोचर करेंगे, लाभ के स्वामी, धन के स्वामी। तो आने वाले समय में आपके लिए बेहतर परिणाम की स्थिति बन रही है, लेकिन उसके लिए तैयारी अभी से आपको करनी पड़ेगी। बिल्डिंग एक दिन में नहीं बनती मित्र। तो शनि महाराज के मंत्र का जाप करें, अपने शुक्र देव को मजबूत करके रखें। ओम द्राम द्रीम द्रोम सा शुक्राय नमः। घर में स्त्रियां या जो भी सहयोगी हैं, किसी देवी की आराधना उपासना करना श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है। तो मार्गी शनि आपको 2023 का अंत बहुत अच्छा ले जाएंगे, 2024 बेहतर परिणाम देंगे। तो मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, क्योंकि खुश रहने से ज़्यादा बड़ी प्रार्थना परमात्मा के लिए कोई नहीं है। परमात्मा हमारे आपके द्वारा बनाए हुए मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा में रहे या न रहे, हम उसके द्वारा बनाए हुए मंदिर मस्जिद हैं, गुरुद्वारा है, धर्म स्थान है। तो हमारे हृदय में वास करना चाहता है। हृदय को पवित्र रखिए, राधे राधे करते रहिए।